तो उत्तर प्रदेश राज्य को लेकर के एक सबसे व्यापक और सबसे प्रभावी श्रृंखला प्रारंभ हो रही है संपूर्ण उत्तर प्रदेश, जिसके अंतर्गत हम लोग संपूर्ण उत्तर प्रदेश का अध्ययन करना प्रारंभ करेंगे। आज ये पहली क्लास है और मैं आप सभी को ये पूरी तरीके से विश्वास दिला देना चाहता हूं कि आप सभी उत्तर प्रदेश से बहुत अच्छे से वाकिफ हो जाएंगे आने वाले कुछ क्लासेस में। उत्तर प्रदेश को बहुत बारीकी से पढ़ेंगे, बहुत डिटेल से पढ़ेंगे, हर एक पहलुओं को पढ़ेंगे। तो आज मेरे साथ आप लोग एक क्लास प्रारंभ करने जा रहे हैं संपूर्ण उत्तर प्रदेश की, ठीक है। और साथ ही जितने भी बच्चे हैं जो कि उत्तर प्रदेश राज्य से जुड़े हुए कोई भी एग्जाम देते हैं, चाहे वो यूपीपीएससी का एग्जाम हो, समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी का एग्जाम हो, या फिर यूपी ट्रिपल एससी पीटी द्वारा जो भी एग्जाम आयोजित किए जाते हैं, या अन्य कोई भी एग्जाम, सभी में उत्तर प्रदेश राज्य विशेष की भूमिका है। या फिर जो लोग अपने एक तरीके से समझिए कि आपको अपने राज्य के बारे में जानकारी होनी चाहिए, यदि आप एग्जाम दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। मैं तो चाहता हूं कि आप लोग अपने अभिभावकों को भी बैठाएं इस क्लास में कि आप लोग भी उत्तर प्रदेश के बारे में सीख सकते हैं, जान सकते हैं। तो बहुत आसानी से समझाऊंगा। मेरे साथ जो आप लोग दो घंटे तीन घंटे रहेंगे, उन सभी अवधि में ये समझिए कि आप बिल्कुल याद करते चले जाएंगे। जितना भी टाइम आप मेरे साथ बैठेंगे इस क्लास में, आप याद करते चले जाएंगे, कोई भी चीज भूलेगी नहीं, दोबारा रिवीजन करने की आवश्यकता नहीं है। और बहुत आसानी से मैं आपको एक एक चीज क्लियर करता चला जाऊंगा। आपके उत्तर प्रदेश आपके जहन में बैठ जाएगा, आपकी आत्मा में उतर आएगा, ठीक है। तो आज से एक बड़ी श्रृंखला के तौर पे संपूर्ण उत्तर प्रदेश की क्लास प्रारंभ कर रहा हूं मैं। बहुत आसान भाषा में समझाऊंगा हर चीज को। प्रयास यही रहेगा आपको चीजें याद होती चली जाएं, किसी तरीके की कोई दुविधा ना आए, कोई भी दिक्कत ना आए, है ना। तो आप लोग मेरे साथ, मैं बहुत एक्साइटेड हूं ये सेशन प्रारंभ करने के लिए, और आप सभी भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड होने चाहिए। और निश्चित तौर पे एक व्यापक और विस्तृत विषय वस्तु को बहुत आसान भाषा में मेरे साथ सीखते चले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए पहला सेशन प्रारंभ करेंगे। मेरे सामने ये मानचित्र है उत्तर प्रदेश का, भारत का सबसे बड़ी आबादी वाला राज्य, सबसे ज्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश में है। क्षेत्रफल के आधार पर चौथे स्थान पे आता है उत्तर प्रदेश और जनसंख्या के हिसाब से पहले स्थान पे आता है। सबसे बड़ी आबादी, विश्व के कई देशों की आबादी से भी बड़ी आबादी भारत के उत्तर प्रदेश राज्य की आबादी है। भारत की आबादी विश्व में दूसरे स्थान पे है, चीन पहले नंबर पे है, पर उत्तर प्रदेश में जनसंख्या बहुत ज्यादा है। क्षेत्रफल के आधार पे चौथे स्थान पे है, लेकिन एक फर्टाइल लैंड है, है ना, गंगा यमुना का दोआब है और एक संस्कृति के केंद्र के तौर पे भी है। भारतीय इतिहास के बहुत सारे सांस्कृतिक केंद्र, चाहे वो काशी हो, चाहे मथुरा हो, चाहे अयोध्या हो, ये सब आपके उत्तर प्रदेश में देखने को मिलते हैं। कोसल बस, कौशाम्बी, मतलब प्राचीन बहुत सारे स्थलों का क्षेत्र है ये।
तो आज जो है हम लोग उत्तर प्रदेश का ये एक तरीके से प्रारंभ कर रहे हैं और आप सभी को मैं पूरा भरोसा दिला देना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश अब आप सभी के लिए बहुत आसान और बहुत महत्वपूर्ण जो एक विषय के तौर पे है आपको समझ में आएगा। ये मेरा आप सभी से प्रॉमिस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, है ना। सबसे पहले हम उत्तर प्रदेश का राजनीतिक मानचित्र पढ़ेंगे और आज की क्लास में आप लोग उत्तर प्रदेश के राजनीतिक मानचित्र को सिर्फ पढ़ेंगे नहीं, बल्कि उत्तर प्रदेश के राजनीतिक मानचित्र से आप पूरी तरीके से वाकिफ हो जाएंगे। आप पूरी तरीके से इस मानचित्र को अपने जहन में बैठा लेंगे, ठीक है, ये मान के चलिए। तो आज से आपको, और मैं जिलेवार अध्ययन भी कराऊंगा, आप लोग जिस जिले से भी हैं, आप लोगों के जिले उत्तर प्रदेश के सभी पचहत्तर जिले और अठारह मंडल जो हैं सभी को हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो देखिए ये आपका मानचित्र है उत्तर प्रदेश का राजनीतिक मानचित्र है। देखिए एक राजनीतिक मानचित्र होता है, एक आपका प्राकृतिक मानचित्र होता है। प्राकृतिक मानचित्र में जो उच्चावच होते हैं वो सारे दिखाए जाते हैं। मैदानी क्षेत्र हो गया, नदियां हो गई, या पर्वतीय क्षेत्र हो गया, सब पठारी क्षेत्र हो गया, सारे क्षेत्रों को उच्चावच के तौर पे दिखाया जाता है। और उत्तर प्रदेश का भौतिक विभाजन, ये सब चीजें मैं बाद में आपका करवाऊंगा, बट अभी आपकी क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं राजनीतिक मानचित्र की, ताकि आप लोग समझ पाए कि उत्तर प्रदेश को कैसे विभाजित किया गया है प्रशासनिक तौर पे, प्रशासनिक इकाइयों के तौर पे और जिलों के तौर पे, मंडलों के तौर पे, संभागों के तौर पे, ठीक है। देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा जिले हैं, आप देख रहे होंगे यहाँ पे इतने सारे जिले दिख रहे हैं आपको, पचहत्तर जिले हैं टोटल उत्तर प्रदेश में और अठारह संभाग हैं, अठारह मंडल हैं उत्तर प्रदेश में। तो देखिए एक पहले प्रस्ताव आया था, वो प्रस्ताव जो है मौजूदा उस समय जो मायावती सरकार थी, बसपा सरकार थी, उसके द्वारा लाया गया था कि उत्तर प्रदेश को चार भागों में विभाजित कर दिया जाएगा। वैसे ऐसा कुछ है नहीं, बट फिर भी जब भी हम किसी राज्य को पढ़ते हैं तो राज्य को पढ़ते समय एक विभाजन कर लेते हैं। जैसे हम भारत की बात करें तो भारत में हम बात करते हैं पश्चिमी भारत, है ना, या उत्तरी भारत, नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं, नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बात करते हैं, साउथ इंडिया की बात करते हैं, सेंट्रल इंडिया की बात करते हैं। तो उसी तरीके से जब कभी से राज्य को पढ़ते हैं ना, तो राज्य को एक बार थोड़ा सा हम बांट लेते हैं तो ज्यादा बेहतर होता है। तो अभी बीच में जब भी चुनाव थे पिछले, उसमें तो भी एक अफवाह थी, वो फेक न्यूज थी कह सकते हैं। बहुत सारी अफवाहें आती रहती हैं कि चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश को विभाजित कर दिया जाएगा, तीन भागों में, दो भागों में विभाजित होगा। ऐसा कुछ नहीं है। कोई विभाजन को लेकर प्रपोजल आया था पहले विधानमंडल पे, विधानसभा में, बट अब वो कोई उसका प्रभाव नहीं है। बट फिर भी मैं उत्तर प्रदेश को एक बार विभाजित करके आप लोगों को दिखाना चाहूंगा ताकि आपको एक आइडिया लगे। जैसे हम ये देख रहे हैं, ठीक है, उत्तर प्रदेश को तीन भागों में, चार भागों में विभाजित किया जा सकता है, ठीक है। अब इसके लिए जैसे ये वाला क्षेत्र आप देखेंगे, चार भाग आपका कौन कौन सा, एक तो ये आपका देखिए, ये पूरा का पूरा क्षेत्र देख रहे हैं, ये वाला क्षेत्र, ठीक है, ये आपका पश्चिमी प्रदेश है, ठीक है। इसको मैं एक मानचित्र और है मेरे पास, इस मानचित्र से देखिए, इसको हरित प्रदेश या पश्चिमी प्रदेश कहते हैं। ये लगभग यहाँ पे 22 जिले हैं टोटल इस क्षेत्र में, और मैं आप सभी की क्लास अभी इसी क्षेत्र से ले रहा हूँ, है ना। मेरठ मंडल, मेरठ संभाग के गाजियाबाद जिले में आपका संस्थान है, तो यहाँ से ही मैं आपकी अभी क्लास ले रहा हूँ। और दूसरा जो आपका है ये वाला क्षेत्र, इसमें लगभग 22 जिले थे, आप ये वाला देख सकते हैं इस मानचित्र में, ये पूरा का पूरा इस मानचित्र में चीजें, ये वाला हिस्सा अभी एक एक संभाग वाइज बांटेंगे, ठीक है। तो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश है आपका, ठीक है, डेवलप्ड है। देखा जाए उत्तर प्रदेश का सबसे ज्यादा यदि विकसित हम किसी आ, उसकी बात करेंगे कि सबसे विकसित क्षेत्र कौन सा है, तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश को हम मान सकते हैं कि सबसे विकसित क्षेत्रों में से एक है, ठीक है। फिर ये वाला देखिए तो मध्य उत्तर प्रदेश है, ये आपका हो गया पश्चिमी उत्तर प्रदेश वेस्ट वाला हिस्सा, और ये आपका मध्य उत्तर प्रदेश है, इसको अवध प्रदेश भी कहा जाता है, ठीक है। ये मध्य उत्तर प्रदेश है, लखीमपुर खीरी हो गया आपका, है ना, ये लखनऊ हो गया, रायबरेली हो गया, कानपुर नगर हो गया, कानपुर सेंट्रल, कानपुर देहात, इटावा, है ना, फर्रुखाबाद, ये पूरा का पूरा ये आपका सेंट्रल उत्तर प्रदेश कह सकते हैं या मध्य यूपी। इसमें टोटल 22 जिले हैं आपके, इसमें लगभग 14 जिलों के आसपास हैं, तो ये आपका सेंट्रल यूपी हो गया। नीचे वाला हिस्सा जो है आपका बुंदेलखंड का क्षेत्र है, ठीक है, ये वाला आप देख रहे हैं ना, बुंदेलखंड में देखो, बुंदेलखंड आपका मतलब कुछ क्षेत्र आपका वहां भी फैला हुआ विस्तृत है, आ, आ, आपका विस्तृत है बुंदेलखंड मध्य प्रदेश में भी विस्तृत है, मतलब मध्य प्रदेश के कई जिले आते हैं। और ये पठारी क्षेत्र है आपका, बुंदेलखंड का पठार है, पूरा का पूरा पठारी क्षेत्र है। तो ये वाला आप देखें, ये क्षेत्र आपका उत्तर प्रदेश में, इसको बुंदेलखंड क्षेत्र कहते हैं। झांसी हो गया, ललितपुर हो गया, जालौन हो गया, हमीरपुर, बांदा, है ना, चित्रकूट। और मेरा जो पैतृक मतलब जहां मेरा जन्म स्थान हुआ है, मैं बांदा से, बांदा जिले से हूं, और तो ये वाला बुंदेलखंड क्षेत्र से एक बड़ा जुड़ाव है। और कह सकते हैं कि और मेरी शिक्षा दीक्षा जो है वो हुई है मध्य यूपी में, रह रहा हूं मैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, है ना। तो अभी भी मतलब यहाँ आना जाना रहता है, सारी चीजें हैं, ठीक है। अब इसके बाद ये वाला जो क्षेत्र है आपका पूर्वांचल वाला क्षेत्र है, है ना, पूर्वांचल वाला क्षेत्र है आपका ये पूरा का पूरा, फैजाबाद हो गया, यहीं पे वाराणसी हो गया आपका, जौनपुर हो गया, सोनभद्र हो गया, बलिया हो गया, देवरिया हो गया। तो काफी बड़ा क्षेत्र है, आबादी बहुत ज्यादा है यहाँ पे। अभी आर्थिक प्रगति की दिशा में ये क्षेत्र भी धीरे धीरे जो है आपका एक तरीके से कह सकते हैं कि ये क्षेत्र भी आपका डेवलपमेंट फेज पे है। अभी तो शुरुआत ही हुई है यहाँ पे, जब से अभी ये जो केंद्र बना है आपका झांसी, गोरखपुर, इन क्षेत्रों पे डेवलपमेंट बहुत गति से चल रहा है। मौजूदा सरकार की प्राथमिकताओं में भी ये क्षेत्र है। तो यदि बात करें तो टोटल लगभग सात जिले आपके यहाँ पे आते हैं, लगभग सात जिले तो आपके बुंदेलखंड से हैं। सबसे ज्यादा बत्तीस जिले हैं आपके पूर्वांचल से। ये वाला पूर्वांचल मतलब ईस्ट वाला क्षेत्र है ना, तो ये ईस्ट है आपका और ये आपका वेस्ट है और ये आपका सेंट्रल है और ये आपका बुंदेलखंड है। इसी को अवध प्रदेश भी कहते हैं, इसको हरित प्रदेश कहते हैं, क्योंकि जो हरित क्रांति है ना आपकी, वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक सीमित रही। हरित क्रांति जो है आपकी पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक सीमित रही। और ये जो सेंट्रल यूपी है, ये वाला क्षेत्र आपका एक तरीके से महानगर क्षेत्र है। यहाँ पे लखनऊ राजधानी है आपकी सेंट्रल यूपी में, है ना। यहाँ पे लखनऊ राजधानी है, महानगर है, और इसके बाद रायबरेली हो गया, बहुत मतलब डेवलप्ड सिटी है। फिर उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला लखीमपुर खीरी भी यहीं पे है, है ना। राष्ट्रीय उद्यान है इसमें, दुधवा नेशनल पार्क आप सब जानते हैं। फिर इसके बाद ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश पूर्वांचल की बात करें तो सांस्कृतिक तौर पे यहाँ पे बहुत रिच है। कुशीनगर हो गया आपका, है ना, महात्मा बुद्ध को लेकर के एक महत्वपूर्ण स्थान है। कुशीनगर हो गया, वाराणसी हो गया, जौनपुर हो गया, प्राचीन क्षेत्र है यहाँ पे, ठीक है। और महाराजगंज हो गया, श्रावस्ती हो गया। एक बार कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप लोग किस जिले से हैं, कहाँ पे हैं। आ, सुल्तानपुर हो गया, है ना। सुल्तानपुर से ये जो अभी बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे तो आपका भी बनाया गया है, पूरे उत्तर प्रदेश को एक्सप्रेसवे से जोड़ दिया गया बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, और अभी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से पूरा पूर्वांचल जोड़ा गया है, है ना। तो सुल्तानपुर से होकर के जाता है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे आपका जो है। मैं अभी जौनपुर गया था लास्ट टाइम पे, आप लोगों ने मेरा एक आ, वीडियो देखा होगा सार्की साम्राज्य का। मैंने भारत दर्शन एपिसोड के अंतर्गत जौनपुर से सार्की साम्राज्य पढ़ाया है, और इसके बाद पूर्व का सिराज कहा जाता था इसको, जौनपुर को। और इसके बाद मैंने बनारस से भारत के आध्यात्मिक और सांस्कृतिक कल्चर को पढ़ाने का प्रयास किया, मां गंगा की गोद से बैठ करके वहीं से मैंने पूरा पढ़ाया था। तो वो वाला एपिसोड जरूर देखना चाहिए आपको भारत दर्शन के, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा संस्कृति और कल्चर को लेकर के। तो ये हमारा उत्तर प्रदेश का मानचित्रण है, ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, बुंदेलखंड क्षेत्र, अवध प्रदेश और ये आपका पूर्वांचल वाला क्षेत्र है, ठीक है। ये देख रहे हैं, ये आप देखिए, ये पूरा का पूरा क्षेत्र है, ठीक है। ये आपका सेंट्रल यूपी, ठीक है, सारी चीजें आपकी क्लियर है। अब चलिए हम एक बार समझते हैं। देखिए प्रशासनिक तौर पे विभाजन जो होता है, है ना, भारत को राज्यों में बांटा गया है, राज्यों को मंडलों में बांट दिया गया है, और मंडलों को जिलों में बांट दिया गया है, जिलों को तहसीलों में बांट दिया गया है, तहसीलों को ब्लॉक में बांट दिया गया है, और सबसे मूल इकाई जो है वो ग्राम है, है ना। गांव भी मोहल्लों में बटे होते हैं जिन्हें वार्ड कहते हैं, है ना, वार्डों में बटे होते हैं गांव जो होते हैं आपके, वार्डों में, पूर्वों में ऐसे बटे होते हैं गांव भी, लेकिन मूल इकाई प्रशासन की हमारे यहाँ गांव भी है। तो आज जो है हम उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। थोड़ा सा आप लोगों को आ, साथ साथ नोट्स भी बनाते जाना है, ठीक है, तो आप लोगों को चीजें समझ में आएंगी। तो उत्तर प्रदेश के जिलों के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। मैं नाम लिखवाता जाऊंगा जिलों का और कौ, कौन से संभाग में आते हैं, किन संभाग में कितने जिले हैं। तो शुरुआत हम करेंगे गाजियाबाद वाले क्षेत्र से। ये है मेरठ संभाग का क्षेत्र है ये, ठीक है। टोटल सबको पता है पचहत्तर जिले हैं, अठारह संभाग हैं, सब जानते हैं, ठीक है। अब बात कर रहे हैं कि यहां पे ठीक है, चलिए सभी बच्चे अब आराम आराम से लिखते जाइएगा, मैं पेन कागज में, और याद करते, याद होता जाएगा, निश्चिंत रहिए, उत्तर प्रदेश आपके जहन में बैठ जाएगा। आज आप उत्तर, पूरे उत्तर प्रदेश से परिचित होने जा रहे हैं, फिर इससे जुड़े हुए तथ्यात्मक जानकारी भी मैं आपको सारी की सारी याद करवा दूंगा, मेरी जिम्मेदारी है, रटवा दूंगा। तो ये वाला क्षेत्र आप देखिए, ये हम लोग यहाँ पे हैं, जो आपकी क्लास चल रही है, ये पूरा का पूरा यहाँ पे मेरठ संभाग में छह जिले हैं। देखो छह जिलों वाले तीन संभाग हैं आपके, मेरठ हो गया, कानपुर हो गया और लखनऊ हो गया। तो पहले हम इनको तीनों को देख लेंगे, तीनों सबसे बड़े संभाग हैं आपके। तो देखो इस मानचित्र में जो है ना, मैं आपको एक एक संभाग बनाता चला जाऊंगा और उम्मीद करूंगा कि आप लोग भी मेरे साथ संभागों को बनाते चले जाइएगा, ठीक है। एक एक संभाग लेता जाऊंगा। सभी के पास यदि गूगल, आपके पास भी यदि वो हो एटलस हो तो और अच्छी बात है, एटलस लेकर के बैठिएगा, एटलस में आप देखते चले जाइएगा और ड्रॉ करते जाइएगा, या फिर मैं नाम बताता जाऊंगा तो नाम बताते हुए भी समझते जाइएगा, ठीक है। तो चलिए इस बात करते हैं सबसे पहले मेरठ संभाग की। तो ये आपका मेरठ है, ठीक है। अब मेरठ संभाग में छह जिले हैं। पहला तो मेरठ हो गया, दूसरा ये गाजियाबाद वाला क्षेत्र है, ठीक है, गाजियाबाद पूरा दिल्ली से लगता है आपका, गाजियाबाद हो गया। फिर इसके बाद आपका गौतम बुद्ध नगर भी इसी में आता है, हापुड़ भी इसी में आता है, बुलंदशहर भी इसी में आता है, बागपत भी इसी में आता है। तो मेरठ हो गया, यहाँ पे बागपत हो गया, फिर ये गाजियाबाद हो गया, ठीक है, फिर यहाँ पे गौतम बुद्ध नगर नोएडा वाला क्षेत्र हो गया, ये बुलंदशहर वाला क्षेत्र हो गया आपका, ये पूरा का पूरा क्षेत्र, ठीक है, ये पूरा का पूरा क्षेत्र है। टोटल छह जिले हैं यहाँ पे, कितने हैं? छह जिले, छह जिले हैं। और ये है आपका मेरठ संभाग, मेरठ संभाग, मेरठ संभाग में छह जिले हैं, छह जिलों के नाम लिख लीजिए। सबसे पहला है आपका मेरठ, दूसरा है आपका बागपत, तीसरा है आपका गाजियाबाद, फिर है आपका गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर, ठीक है, तीसरा है आपका गौतम बुद्ध नगर, ठीक है, ये भी नया बना है, बाद में इनके बारे में चर्चा करेंगे। फिर बुलंदशहर और फिर इसके बाद हापुड़। छह के छह लिख लीजिए। कोई है तो नहीं यहां से, इस क्षेत्र से? संभाग और मंडल एक ही चीज है, जैसे हमारे उत्तर प्रदेश में मंडल बोलते हैं ना, कई जगहों पे संभाग बोला जाता है, जैसे कि उत्तराखंड हो गया या फिर राजस्थान हो गया। तो संभाग और मंडल मतलब एक विभाजन है, प्रशासनिक इकाई। हम मंडल की बात करते हैं, एक मंडल में कई जिले होते हैं तो जोन बोलते हैं, कई जोनों में बांट रखा गया है ना, तो जोनों के अंदर डिस्ट्रिक्ट होते हैं, ठीक है। तो संभाग और मंडलों में कोई अंतर नहीं, मैं जहां पे संभाग आपको बोल दूं तो इसका मतलब मंडल है, ठीक है, ये समझने का प्रयास करिएगा। संभाग और मंडल में कोई अंतर नहीं है, किसी तरह का कंफ्यूजन मत रखिएगा। तो पहला हो गया आपका फर्स्ट, अठारह संभाग है टोटल, अठारह मंडल है, अठारह के अठारह के बारे में बात करेंगे यहां पे।
ठीक है, और जिसका मंडल आए तो एक बार जरूर आप लोग बताइएगा। दूसरा चलते हैं, दूसरा है आपका छह, छह तो इसमें है, छह जिले आपके मेरठ में है। ठीक है, छह जिलों में ही आपका यहाँ पे है कानपुर, ये वाला कानपुर क्षेत्र है। ठीक है, और सेंट्रल वाला जो आपका यूपी है, कानपुर में छह जिले हैं। कौन कौन से हैं? कानपुर नगर, कानपुर देहात, इटावा, फर्रुखाबाद, कन्नौज और औरैया। ठीक है, तो यहाँ पे एक कानपुर है आपका, कानपुर, कानपुर देहात, इटावा, औरैया, कन्नौज। ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पांच, ठीक है, इसमें एक और रह गया। ठीक है, कानपुर, कानपुर देहात, इटावा, फर्रुखाबाद भी है शायद इसमें। हाँ, फर्रुखाबाद रुक जाइए, ऊपर से ले लेते हैं, फर्रुखाबाद भी ऊपर से जुड़ जाएगा इसमें। ये है आपका फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, कानपुर देहात, औरैया, इटावा, ये ये आपका दूसरा हो गया। छठवां सबसे बड़ा है कानपुर। कानपुर में लिख लीजिए एक बार, सभी के नाम लिख लीजिए, छह जिले हैं इसमें कानपुर में। ठीक है, कानपुर में छह जिले हैं आपका। ठीक है, नाम लिख लीजिए एक बार। पहला है आपका कानपुर नगर, कानपुर नगर, कानपुर देहात, कानपुर महानगर अलग है, कानपुर देहात अलग है। कानपुर नगर, कानपुर देहात, फिर इटावा, फिर फर्रुखाबाद, फिर कन्नौज और फिर औरैया। याद कर लीजिएगा, बहुत सिंपल सा, लिखते जाइएगा साथ साथ। ठीक है, ये आप देखिए कानपुर पहले, सबसे पहले कानपुर महानगर है, फिर इसके जस्ट ऊपर आपका कानपुर, यदि इधर से आते हैं हम पश्चिम से पूरब क्रम देखिए, पहले कानपुर पड़ेगा, फिर कानपुर देहात, फिर औरैया, फिर इटावा, है ना, फिर औरैया, फिर इटावा, फिर ऊपर कन्नौज है, फिर आपका फर्रुखाबाद है। तो छह जिले आपके यहाँ पे हैं। इसके बाद चलते हैं अपनी राजधानी वाले क्षेत्र में, इसके जस्ट बगल में है छह जिले लखनऊ में है। ठीक है, छह जिले आपके लखनऊ में भी हैं। ये हमारा जो लखनऊ वाला क्षेत्र है ना, इसमें छह जिले हैं टोटल। ठीक है, लखनऊ में कितने हैं? छह जिले। लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, हरदोई, लखीमपुर खीरी, ये तीनों आते हैं यहाँ पे। ऊपर देखिए ये वाला क्षेत्र लखीमपुर खीरी, ये आपका मैं बनाता जा रहा हूं मानचित्र में, देखते जाना और याद करते जाना सभी लोग। ठीक है, ये आपका लखनऊ वाला क्षेत्र है, लखनऊ मंडल की बात कर रहे हैं। छठ अगला मंडल है, तीसरा मंडल है आपका लखनऊ मंडल। तीसरा मंडल है हमारा लखनऊ, लखनऊ मंडल। ठीक है, कौन कौन सा है इसमें? लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, उन्नाव, हरदोई। ठीक है ना। अरे इसमें एक और है आपका बाराबंकी भी है, बाराबंकी नहीं, बाराबंकी फैजाबाद में आता है आपका। हरदोई हो गया आपका, उन्नाव हो गया, लखनऊ हो गया, सीतापुर हो गया, खीरी हो गया।
लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर। रायबरेली नीचे है थोड़ा सा इस वाले क्षेत्र को, एक मिनट, ये आपका यहां पे चलेंगे, रायबरेली ये, हाँ ये आपका रायबरेली भी इसी में आता है। छह ये हो गए, ये छह छह वाले तीन तीन मंडल हैं आपके, इनको याद कर लो सबसे पहले। तो सबसे ज्यादा यदि देखें तो इसमें से सबसे ज्यादा वाले तीन हैं आपके मंडल, लखनऊ हो गया, कानपुर हो गया और आपका मेरठ मंडल हो गया। छह छह जिले इनमें सभी में देखने को पाए जाते हैं। कितने हैं? छह छह जिले इनमें पाए जाते हैं। कितने हैं? छह छह जिले। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं। पांच जिले हैं आपके मुरादाबाद में, मुरादाबाद चलते हैं। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट नंबर पे मुरादाबाद। मुरादाबाद आपका ये पड़ता है, ये वाला क्षेत्र आप देखिए, ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पड़ता है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आपका मुरादाबाद क्षेत्र पड़ता है, ये वाला क्षेत्र मुरादाबाद मंडल। ठीक है, चौथा मंडल है हमारा मुरादाबाद। मुरादाबाद, मुरादाबाद में पांच जिले हैं, पांचों जिलों के नाम लिख लो मुरादाबाद में। पहला तो मुरादाबाद है, दूसरा रामपुर है, मुरादाबाद, रामपुर, बिजनौर, अमरोहा और संभल। ठीक है, ये है रामपुर, मुरादाबाद, रामपुर, ठीक है, संभल, अमरोहा और ये बिजनौर, ये पूरा का पूरा आपका मुरादाबाद मंडल है। रामपुर, मुरादाबाद, संभल, अमरोहा और ये आपका है बिजनौर। क्लियर? टोटल चार मंडल हो गए आपके, चार मंडल हो गए, छह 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 तीन अठारह और पांच तेईस, तेईस जिले हो गए आपके टोटल इनमें, टोटल तेईस जिले हो गए। ठीक है, अब आगे चलते हैं, चार चार वाली लिस्ट में चलते हैं। अगला है आपका बरेली। ठीक है, तो बरेली आपका यही बगल में जस्ट पड़ता है, मुरादाबाद के बगल में ही बरेली है। बरेली में आपके चार, इसमें भी आपके टोटल चार आते हैं। चार कौन कौन से हैं बरेली में, एक बार क्रम से आप लिखते जाना। पहला है आपका बरेली में जो चार हैं आपके, हाँ लिखिएगा बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर, पीलीभीत। ठीक है, बरेली जस्ट बगल में इसके बदायूं है, शाहजहांपुर है और पीलीभीत है। ठीक है, बरेली पांचवें नंबर पे है बरेली, बरेली में है चार जिले, चार जिले हैं टोटल। ठीक है, पीलीभीत, बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर। ठीक है, क्लियर हो गया, स्पष्ट है। इसके बाद चलते हैं देवी पाटन।
देवी पाटन में आपका, देवी पाटन मतलब एक तरीके से इसका मुख्यालय गोंडा में है। देवी पाटन जो आपका मंडल है इसका मुख्यालय गोंडा में है। तो इसमें गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, ये आपका हमें चलना पड़ेगा इधर, यहां पे ये आप देख रहे हैं देवी पाटन मंडल, इसका मुख्यालय गोंडा में है। गोंडा वाला क्षेत्र ही है, मुख्य तौर पे आप गोंडा वाले क्षेत्र से ज्यादा जानते हैं। ये पूरा का पूरा क्षेत्र चार है इसमें, चार है इसमें, ठीक है। पहला है आपका गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, ये मेरे ख्याल से हो गया छठवां नंबर हो गया ना आपका, छठवां नंबर है देवी पाटन मंडल। चार जिले हैं इसमें, मुख्यालय गोंडा है इसका। अभी मुख्यालय वगैरह मैं बाद में बताऊंगा, सभी जिलों के मुख्यालय होते हैं, सभी मंडलों के मुख्यालय होते हैं, तो किस मंडल का कहां पे मुख्यालय मैं आपको बता दूंगा। तो आपका मेरठ हो गया, कानपुर हो गया, लखनऊ हो गया, मुरादाबाद हो गया, बरेली हो गया और देवी पाटन हो गया। अगला चलते हैं हम अपने जो हमारे इस समय मुख्यमंत्री जी हैं, मुख्यमंत्री जी के विधानसभा क्षेत्र में चलते हैं। योगी आदित्यनाथ जी जो हैं हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी। तो यहाँ पे गोरखपुर मंडल जो आपका है, गोरखपुर भी आपका क्या है, एक मंडल है। चार जिले गोरखपुर में है इस समय, गोरखपुर, महाराजगंज, देवरिया, कुशीनगर, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये वाला पूरा का पूरा, ये आपका पूर्वांचल वाला क्षेत्र है और पूर्वांचल का विकास होना बहुत जरूरी है। देखिए कोई भी राज्य, कोई भी राज्य आधा अधूरा विकास नहीं कर सकता कि वो एक हिस्सा तो बहुत डेवलप्ड हो जाए, दूसरा हिस्सा आधारभूत जरूरतों के लिए भी हमेशा विकास कैसा होना चाहिए, समतापूर्ण होना चाहिए, सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय सबको बराबर मिलना चाहिए। अभी ये क्षेत्र पिछड़ा है लेकिन गोरखपुर में अच्छा खासा विकास हो रहा है और गोरखपुर के विकास से फिर कुशीनगर हो गया, देवरिया हो गया, गोरखपुर हो गया, इन सब क्षेत्रों को बिल्कुल निश्चित तौर पे एक केंद्र बन के ये क्षेत्र उभरेगा, ठीक है। तो गोरखपुर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, ये आपका सातवां है गोरखपुर मंडल, गोरखपुर मंडल, ठीक है। टोटल चार जिले इसमें है। क्लियर है? देखो याद करते जाना बार बार, मतलब मैं रिपीट कर रहा हूं इसी कारण से कि आपका एक रिवीजन भी साथ साथ क्लास में हो जाए। जस्ट इसके बाद चलते हैं हम बनारस वाले क्षेत्र में, इसी से लगा हुआ है यहीं पे काशी विश्वनाथ, ये वाला क्षेत्र आपका जो है पूर्वांचल में ही है आपका। और बनारस में भी चार, वाराणसी बोलते हैं, वाराणसी मंडल। तो वाराणसी मंडल में चार जिले हैं आपके, वाराणसी, जौनपुर उसी से लगा हुआ है, गाजीपुर और चंदौली, ये भी आपके जुड़ जाएंगे। तो ये आपका वाराणसी हो गया, वाराणसी से यहां पे ये लगा हुआ है आपका जौनपुर, वाराणसी, चंदौली, ये पूरा चंदौली है और यहां पे गाजीपुर है, ठीक है। ये वाला क्षेत्र आपका वाराणसी, वाराणसी चार जिले, ठीक है, चार जिले इसमें हैं आपके। वाराणसी में चार जिले हैं, गाजीपुर, जौनपुर, वाराणसी, चंदौली। स्पष्ट है, कोई दिक्कत नहीं, किसी को कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, वाराणसी के बाद जो है नेक्स्ट आपका जो मंडल है वो है आगरा मंडल। आगरा में अब हम फिर से पूर्वांचल चल रहे हैं। अभी हमने ये वाला क्षेत्र आप देखिए, राजस्थान से सीमा सटा हुआ क्षेत्र है ये, है ना, राजस्थान की सीमा सटती है आपकी। आगरा और मथुरा दोनों राजस्थान से लगे हुए हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश के दो जिले जो है ये सीमा साझा करते हैं। एक बार हम लोग डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे इस पे बारे में। तो ये आपका देखिए कौन कौन सा है इसमें, एक बार क्रम से समझने का प्रयास करिएगा। आगरा वाला क्षेत्र में आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद और मैनपुरी, चार जिले आते हैं। ये वाला आपका, ये देखिए मैनपुरी है आपका, एक मिनट, ये आपका यहाँ पे मैनपुरी है आपका, ये भी आगरा में आता है। फिरोजाबाद हो गया आपका, आगरा हो गया और मथुरा हो गया। ये सारे के सारे चारों आपके आगरा मंडल पे आते हैं। चारों आपके किससे आते हैं? आगरा मंडल पे, ठीक है। और इधर आपका ये कानपुर वाला था, इसको भी ड्रॉ कर देते हैं। कन्नौज, नहीं नहीं ऊपर से जाएगा। यहाँ पे फर्रुखाबाद हो गया आपका, कन्नौज हो गया, कानपुर मंडल की बात कर रहा हूं मैं, कानपुर देहात, कानपुर नगर, ये पूरा का पूरा आपका। और ये लखनऊ वाला जो था, लखनऊ वाला लखीमपुर खीरी, हरदोई, लखीमपुर खीरी, हरदोई, रायबरेली, ठीक है, बाराबंकी, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया आगरा। आगरा में चार जिले हैं, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, मथुरा, ठीक है, ये आपके चार जिले हैं। इसके बाद है आपका अलीगढ़। ये आप देखिए जस्ट इसके ऊपर लगा हुआ है अलीगढ़ मंडल। अलीगढ़ मंडल पे भी आपके टोटल चार जिले हैं, अलीगढ़, एटा, हाथरस और कासगंज। ये वाला क्षेत्र आपका अलीगढ़, अलीगढ़, हाथरस, एटा और कासगंज। अलीगढ़, हाथरस, एटा और कासगंज। अलीगढ़, हाथरस, एटा और कासगंज, ये टोटल आपके कितने हैं? चार जिले, चार जिले यहां पर भी अलीगढ़ मंडल पे। आगरा वाले में आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, ठीक है, ये हो गया। मेरठ वाले में थे मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़ और बुलंदशहर।
ठीक है, इसके बगल में आपका मुरादाबाद था, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर और संभल। बरेली में चार जिले थे, बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, बदायूं। ठीक है, इसके बाद ये लखनऊ था आपका, छह जिले, लखीमपुर खीरी, हरदोई, सीतापुर, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली और बाराबंकी। और ये कानपुर वाला क्षेत्र था, कानपुर महानगर, कानपुर देहात, औरैया, इटावा, कन्नौज और फर्रुखाबाद वाला क्षेत्र। ठीक है, तो अभी टोटल आपके इतने हो गए। अब आगे चलते हैं, अभी और है, नेक्स्ट है आपका, हम चलते हैं फैजाबाद मंडल, है ना। फैजाबाद मंडल, फैजाबाद, फैजाबाद में भी पांच जिले हैं आपके। देखो पांच जिले वाले दो हो गए आपके, मुरादाबाद में पांच है, फैजाबाद में पांच है। फैजाबाद में, फैजाबाद का नाम अयोध्या कर दिया गया है, अब नाम परिवर्तित हो चुका है, फैजाबाद का नाम अयोध्या हो चुका है। तो अब जो है इसमें अयोध्या में आपके पांच जिले आते हैं, अयोध्या, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी और अंबेडकर नगर। ठीक है, तो ये वाला क्षेत्र है आपका। अब इसका नाम परिवर्तित हो चुका है, ये पुराना मानचित्र है, अब ये क्षेत्र पूरा अयोध्या हो चुका है। ठीक है, तो पांच जिले हैं आपके, अयोध्या, फैजाबाद का नाम अयोध्या हो गया, अमेठी, ठीक है, फैजाबाद में आपका है फैजाबाद, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी और अंबेडकर नगर। ठीक है, तो यहां पे अंबेडकर नगर है आपका, ये ये है अंबेडकर नगर, ये है सुल्तानपुर। ठीक है, एक, दो, तीन, चार, एक कौन सा रह गया इसमें, इसमें एक कौन सा रह गया, फैजाबाद, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी, अंबेडकर नगर। बाराबंकी आपका बस्ती, हाँ यहाँ पे सुल्तान, सुल्तानपुर से हमारे साथ है ना, ये वाला ऊपर वाला क्षेत्र। अरे ये मानचित्र में गड़बड़ हो गया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। बाराबंकी भी है इसमें, ये लखनऊ वाला जो मानचित्र है इसमें चला गया ये। अभी मैंने दोबारा रीड्रॉ किया था ना, तब दिक्कत हुई थी। फिर से एक बार इसको रीड्रॉ कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर से समझते हैं। ये आपका यहाँ पे बाराबंकी, बाराबंकी, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, सुल्तानपुर, अमेठी। ड्रॉ कर देने से समझ ही नहीं आ रहा था, इस कारण से दिक्कत हो गई। ये आपका अयोध्या मंडल है आपका, ठीक है। और ये वाला जो क्षेत्र है ये फिर से मैं लखनऊ को कर देता हूं, लखीमपुर खीरी, हरदोई, लखनऊ, उन्नाव, सीतापुर, रायबरेली क्यों रह जा रहा है भाई, रायबरेली भी है इसमें, रायबरेली, और ये आपका है लखीमपुर खीरी। ठीक है, अब ठीक है, अब सही है। और इससे पहले गोंडा था आपका, इसमें देवी पाटन वाला क्षेत्र चार इसमें थे आपके। ठीक है, ये वाला आपका अलग हो गया। देखो ये हम जूम आउट करेंगे तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अभी काफ़ी मंडल बचे हुए हैं आपके। तो टोटल आपके कौन कौन से हो गए? लखनऊ हो गया, कानपुर हो गया, मेरठ हो गया, फैजाबाद हो गया, अलीगढ़ हो गया, आगरा हो गया, वाराणसी हो गया, गोरखपुर हो गया, गोंडा वाला देवी पाटन वाला भी हो गया, बरेली हो गया, मुरादाबाद हो गया। अब चलते हैं प्रयागराज चलते हैं। पहले इलाहाबाद था, अब नाम प्रयागराज हो गया है। यहाँ पे प्रयागराज आपका ये जौनपुर से लगा हुआ है। देखिए जौनपुर हो गया ना, जौनपुर वाला, प्रतापगढ़, जौनपुर, प्रयागराज, ये सब एक साथ लगे हुए हैं। ठीक है, पूर्वांचल वाले क्षेत्र में बुंदेलखंड से भी ये सीमा साझा करता है ये। तो प्रयागराज में चार जिले हैं टोटल, प्रयागराज में चार जिले हैं, प्रयागराज, प्रतापगढ़, फतेहपुर और कौशाम्बी। ठीक है, जौनपुर आपका बनारस में चला जाता है। ये है आपका प्रतापगढ़, प्रतापगढ़, प्रयागराज, कौशाम्बी और फतेहपुर। काफी बड़ा है ये भी, ये वाला प्रयागराज है। ये चार जिले हैं यहाँ पे टोटल, चार यहाँ पे हैं। ठीक है, इसके बाद अगला चलते हैं चित्रकूट वाला जो आपका है, चित्रकूट धाम, मुख्यालय बांदा से है और मेरा जन्म स्थान यहीं पे है। और चित्रकूट एक बड़ा पावन भूमि है, आपको पता होगा भगवान श्री राम ने अपने वनवास का अधिकांश समय चित्रकूट में ही जो है व्यतीत किया था। तो बहुत एक टूरिस्ट प्लेस भी है ये क्षेत्र आपका। महोबा, हमीरपुर, बांदा, चित्रकूट, ये चार आते हैं इसमें। ठीक है, चार आपके इसमें आते हैं इस मंडल के अंतर्गत। ठीक है, चार जिले इसमें भी हैं, चार जिले हैं चित्रकूट के अंतर्गत। चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट, बांदा, हमीरपुर, महोबा। अगला चलते हैं मिर्जापुर। मिर्जापुर में तीन जिले आते हैं आपके। ये आपका नीचे मिर्जापुर, मिर्जापुर में आपके तीन जिले आते हैं, तीन जिले आते हैं मिर्जापुर में। तीन जिले कौन कौन से हैं यहाँ पे? एक तो आपका मिर्जापुर ही है, दूसरा सोनभद्र है और तीसरा भदोही है, है ना। भदोही या संत रविदास नगर भी बोलते हैं इसको, यहां से स्टार्ट होता है संत रविदास नगर, मिर्जापुर, सोन, ये आपके तीन जिले हैं इसमें। सोनभद्र, ठीक है, सोनभद्र का मुख्यालय राबर्टसगंज है आपका। तो संत रविदास नगर, मिर्जापुर और सोनभद्र, इसमें आपके तीन जिले हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब अगला चलते आजमगढ़। आजमगढ़ ये देखिए यहाँ पे जौनपुर से सीमा साझा करता है आजमगढ़, जौनपुर, और फिर ये ऊपर गोरखपुर है, गोरखपुर से भी सीमा साझा करता है आजमगढ़। तो आजमगढ़ में भी तीन जिले हैं। आजमगढ़ मंडल का नाम है, मैं जो भी बता रहा हूं मंडल के नाम बता रहा हूं, मंडल के अंदर जिले हैं। आजमगढ़ मंडल पे तीन जिले हैं, आजमगढ़, मऊ, बलिया। आजमगढ़, मऊ, बलिया। हाँ, आजमगढ़, मऊ, बलिया, ये आपका आजमगढ़, ठीक है, आजमगढ़, मऊ, बलिया, ये आपके आते हैं तीनों, ठीक है। आजमगढ़, मऊ, बलिया, ये पूरा का पूरा क्षेत्र आपका आजमगढ़, मऊ, बलिया, ठीक है। तीन आपके ये हो गए, आजमगढ़, मऊ, बलिया, तीन जिले इसमें आते हैं आजमगढ़ मुख्यालय में, ठीक है। इसके बाद अगला है बस्ती। बस्ती में आपका संत, संत कबीर नगर, सिद्धार्थ नगर और बस्ती, ये तीनों आपके आते हैं यहाँ पे। आगे चलते ये है आपका बस्ती। बस्ती ये है आपका सिद्धार्थ नगर, इसका मुख्यालय नौगढ़ है। बस्ती और संत कबीर नगर, खलीलाबाद मुख्यालय है संत कबीर नगर का। तो सिद्धार्थ नगर, बस्ती और खलीलाबाद, ये आपका जो सिद्धार्थ नगर है ये आपका आ, सीमा साझा करता है नेपाल के साथ। महाराजगंज हो गया, सिद्धार्थ नगर हो गया, बलरामपुर हो गया, श्रावस्ती हो गया, सारे के सारे बहराइच हो गया, सीमा साझा करते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट दो बचे हैं आपके, एक तो आपका झांसी मंडल बचा है, दूसरा सहारनपुर बचा है। तो पहले हम सहारनपुर में देख लेते हैं। ये आपका देख रहे हैं भारत का, ये उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी मंडल है, है ना, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी मंडल है और कह सकते हैं सबसे पश्चिमी मंडल है, सबसे उत्तरी और सबसे पश्चिमी। उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर है और सबसे पश्चिमी जिला शामली है। सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? शामली है। तो इसमें तीन आते हैं, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली। ये वाला पूरा इस मंडल पे तीन आते हैं आपके, सहारनपुर, ठीक है, शामली और मुजफ्फरनगर। इसमें तीन जिले हैं आपके, कितने हैं? तीन जिले, तीन जिले हैं इसमें, तीन जिले हैं इसमें टोटल, ठीक है, तीन जिले इसके अंतर्गत हैं। पहला है सहारनपुर, ये मेरठ हो गया आपका, ये आपका जो है मुरादाबाद वाला क्षेत्र हो गया, ये अलीगढ़ हो गया, ये मथुरा हो गया, आगरा वाला क्षेत्र हो गया, ठीक है। अब एक और लास्ट बता आपका झांसी, झांसी बुंदेलखंड वाला क्षेत्र है। बुंदेलखंड में झांसी में भी तीन जिले आपके आते हैं, झांसी, ललितपुर और जालौन। झांसी, ललितपुर और जालौन, ये है आपका, इसका भी उरई है आपका, जालौन का उरई है मुख्यालय, ठीक है, ये जालौन का मुख्यालय उरई है, ये आप देख सकते हैं। तो ये टोटल 18 मंडल हो गए आपके, 18 के 18 हो गए। अब एक बार काउंट कर लेते हैं तो और आइडिया लग जाएगा। ऊपर से करते हैं, ठीक है, यहां से मैं काउंट कर लेता हूं। चलिए काउंट करते हैं। नंबर एक ये आपका सहारनपुर है, नंबर दो आपका मेरठ हो गया, नंबर तीन आपका मुरादाबाद हो गया, नंबर चार आपका बरेली हो गया, नंबर पांच आपका अलीगढ़ हो गया, माफ कर बरेली, हाँ, नंबर पांच आपका अलीगढ़ वाला हो गया, नंबर छह आपका आगरा हो गया, नंबर सात आपका कानपुर हो गया, नंबर सात के बाद नंबर आठ आपका ये झांसी वाला देख लेते हैं, है ना, नंबर नौ आपका ये चित्रकूट हो गया, फिर इधर आपका ये वाला लखनऊ वाला हो गया, नंबर दस आपका लखनऊ हो गया, फिर इधर 11 नंबर की बात करें तो 11 नंबर आपका, आप अपने उसमें देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे रैंडम इधर से बढ़ता हुआ जा रहा हूँ इसलिए मैं देख रहा हूँ। नंबर 11 आपका प्रयागराज हो गया, ठीक है। फिर 12 नंबर आपका जो है टोटल, ये आप भी एक बार मुझे कमेंट करके बता दें कितने हो गए टोटल आपके पास। ये अयोध्या मंडल हो गया आपका, और 12 के बाद ये 13 आपका जो है आपका ये देवी पाटन मंडल है, गोंडा मुख्यालय है इसका। फिर आपका ये बस्ती मंडल है आपका, ठीक है, बस्ती हो गया। 13 के बाद 14, 14 के बाद फिर इधर वाराणसी हो गया, 14 के बाद ये 15 हो गया, 15 के बाद 16 ये मिर्जापुर हो गया आपका, 16 के बाद इधर ये बलिया वाला आजमगढ़ मंडल हो गया आपका, 17 और 18 आपका गोरखपुर हो गया। इस तरीके से 18 के 18 मंडल और उनके सारे जिले हो गए आपके ये 18 मंडल, 18 मंडल और 75 जिले, जिले 18 मंडल और 75 जिले। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो राजनीतिक मानचित्र है, देखो दो तीन बार चार बार देख लोगे, इनको याद कर लोगे तो फिर हमेशा के लिए याद हो जाएंगे, ठीक है। इनमें से आपको पता है कि दो में पांच जिले थे आपके, दो कौन से थे पांच जिलों वाले? पहला तो अयोध्या वाला था आपका, अयोध्या वाले में पांच जिले थे आपके, और मुरादाबाद में पांच जिले थे। छह वाले तीन थे आपके, छह जिले वाले लखनऊ, कानपुर और मेरठ। बाकी चार वाले काफी हैं, तीन वाले भी काफी हैं। तीन वालों में मिर्जापुर है, आजमपुर, आजमगढ़ है, बस्ती है, झांसी है, सहारनपुर है, ठीक है। तो ये जिलों से जुड़ा हुआ एक तरीके का एक राजनीतिक मानचित्र है। अब आगे जो हम देखेंगे कि उत्तर प्रदेश की सीमाएं साझा कहां कहां से होती हैं, है ना, किस किस राज्य के साथ सीमा साझा हो रही है, किस यूटी के साथ हो रही है, फिर उत्तर प्रदेश के कौन कौन से जिले हैं जो नेपाल से लगे हुए हैं। मतलब बहुत बेसिक बेसिक चीजें से हैं। और थोड़ा सा ये वाला हम लोग एक क्लास में करेंगे और करने के बाद फिर आपका उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए राजनीतिक मानचित्र के बाद एक बार भौतिक मानचित्र को अच्छे से डिटेल समझ लेंगे कि भौतिक रूप से कैसे इसको बांटा गया है, उच्चावच कैसे हैं, जलवायु कैसी है, प्रकृति कैसी है, तराई प्रदेश और मैदानी प्रदेश और पठारी क्षेत्र किस तरीके से विभाजित है। तो ये वाला भी हम लोग एक बार देखेंगे। बहुत बेसिक क्लास है, पर यह है कि उत्तर प्रदेश से आप वाकिफ हो जाएंगे, जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो एक बार इसको रट लो सभी लोग, और मेरे हिसाब से मैंने कोशिश की है कोई त्रुटि ना हो, कोई त्रुटि यदि हुई हो तो एक बार आप लोग बता दीजिएगा, या फिर थोड़ा सा कभी कंफ्यूजन कुछ हुआ करे तो गूगल में ज़रूर आप कर लिया करो, एक बार देख लिया करो। वैसे मेरी तरफ से कोई मैंने आपको त्रुटियां नहीं बताई हैं। तो ये रही आज की क्लास, आज का सेशन आज इतना ही रखेंगे, अगले सेशन में हम कोशिश करेंगे थोड़ा सा और बेहतर करें, है ना, ठीक है। एक बार फीडबैक जरूर दीजिएगा, बताइएगा जरूर, और इस श्रृंखला के साथ जुड़िए आप लोग, ठीक है, इस पूरे सेशन के साथ जुड़िए और जुड़ करके आप लोग थोड़ा सा तैयारी को बेहतर करिए।